अस्सलाम वालेकुम, मैं अपने चैनल पे आप सबको welcome करती हूँ, जहाँ पे english literature के हर टॉपिक को simple stories plus important quotations और लाइंस के थ्रू एक्सप्लेन किया जाता है ताकि स्टूडेंट्स के लिए english literature की अंडरस्टैंडिंग बहुत ही ईजी हो सके। अब जो वर्क हम डिस्कस कर रहे हैं वो है in other rooms other wonders by Daniyal Mueenuddin. Basically ये एट शॉर्ट स्टोरीज़ की कलेक्शन है। इसमें जो फर्स्ट short story है Nawabdin Electrician, उसको हम कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो आपको आई बटन पे भी मिल जाएगी और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। आज हम अपनी सेकंड short story को स्टार्ट करेंगे जो है Saleema. इसमें जो मेन थीम्स हमारे पास आ जाते हैं वो है फेमिनिज्म, मार्क्सिज्म। मार्क्सिज्म का मैंने आपको बताया था कि Daniyal Mueenuddin की राइटिंग में आपको मार्क्सिज्म का थीम बहुत डोमिनेंटली नज़र आएगा। मार्क्सिज्म में हम बात करते हैं हैव्स और have nots की, अपर क्लास की और लोअर क्लास की, कि अपर क्लास कैसे अपनी वेल्थ और पावर के थ्रू लोअर क्लास के राइट्स को एक्सप्लॉइट करती है और लोअर क्लास कैसे सोसाइटी में ख़ुद को मेंटेन करने के लिए एफर्ट्स और स्ट्रगल्स करती है। इसके अलावा हम एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वुमेन देखेंगे और डेथ का थीम। अब इन कैरेक्टर्स के थ्रू मैं आपको short story का ओवरव्यू दूंगी कि बेसिकली इस short story में है क्या। तो ये short story है Saleema नाम की एक लड़की की जो बहुत ही गरीब होती है, जिसको अपनी पूरी लाइफ स्ट्रगल्स को फेस करना पड़ता है। अगर हम उसके फादर की बात करें तो फादर ड्रग एडिक्शन में इन्वॉल्व हो जाता है और इसी तरह से उसकी डेथ हो जाती है। अगर हम फादर के बिहेवियर की बात करें बेटी के साथ, तो उसका बिहेवियर अपनी बेटी के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, उसको बिल्कुल भी प्यार नहीं करता था। इवन कि उसने अपनी बेटी को सेक्सुअली अब्यूज़ भी किया। ठीक है, अगर हम मदर की बात करें तो मदर उसकी प्रॉस्टिट्यूट थी और दूसरी तरफ एक बहुत ही लालची औरत थी जिसको पैसों के अलावा कुछ भी नज़र नहीं आता था। अब हम बात कर लेते हैं Saleema की शादी की। Saleema की शादी होती है एक लड़के से जो लाहौर में जॉब करता है और वहाँ पे Saleema के गांव में आता है और Saleema को पसंद करता है, उसे शादी करके अपने साथ लाहौर ले जाता है। अब Saleema का जो हस्बैंड होता है वो भी ड्रग एडिक्शन में इन्वॉल्व हो जाता है, बिल्कुल यूज़लेस इंसान बन जाता है जिसके पास ना तो कोई जॉब होती है, हर वक्त नशे में रहता है, कभी भी उसके सेंसेस काम नहीं कर रहे होते। अब Saleema दूसरों के घरों में काम करती है और तीन चार घरों में वो काम कर चुकी थी। अब जिस घर में वो काम कर रही होती है वो है के के हारूनी साहब का। ठीक है, के के हारूनी साहब के घर में ही एक कुक होता है जिसका नाम होता है हसन। एक महीने के अंदर अंदर ही हसन और Saleema का अफेयर स्टार्ट हो जाता है, लेकिन जो हसन होता है वो सिर्फ फ्लर्ट कर रहा होता है, Saleema को यूज़ करने के बाद उसे छोड़ देता है। एक और सर्वेंट होता है रफ़ीक, जो के के हारूनी साहब का एक पर्सनल सर्वेंट था जो उसके बहुत ही ज़्यादा क्लोज़ था और काफ़ी अरसे से इस घर में काम कर रहा था। अगर हम रफ़ीक के कैरेक्टर की बात करें तो इसकी शादी हो चुकी थी और दो बेटे भी थे। इसका जो एक बेटा था वो Saleema का एज फेलो ही था, तो इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि Saleema और रफ़ीक का एज डिफरेंस कितना ज़्यादा था। लेकिन फिर भी Saleema और रफ़ीक का भी आपस में अफेयर स्टार्ट हो जाता है और दोनों बहुत ज़्यादा क्लोज़ हो जाते हैं। इनका आपस में एक बेटा भी होता है जिसका नाम अल्लाह बख्श रखते हैं। लेकिन कुछ टाइम के बाद रफ़ीक को लेटर आता है अपनी बीवी की तरफ से, जिस पे वो बताती है कि वो और उसके बच्चे उसको मिस करते हैं। और उस लेटर को पढ़ने के बाद रफ़ीक को रियलाइज़ होता है कि वो अपनी बीवी और अपने बेटों के साथ गलत कर रहा है और Saleema के साथ उसे अफेयर नहीं चलाना चाहिए था।
अब रफ़ीक को जब रियलाइज़ होता है तो वो saleema को छोड़ के अपने बीवी बच्चों के पास वापस चला जाता है। अब एक चीज़ यहाँ पे आपको क्लियर कर दूँ, ये जितने भी सर्वेंट्स हैं सब इसी के के हारूनी साहब के घर में ही रहते हैं और saleema का हस्बैंड भी वहीं रहता है। खैर, कुछ टाइम के बाद के के हारूनी साहब की तबीयत ख़राब हो जाती है और उनकी डेथ हो जाती है। के के हारूनी साहब की डेथ के बाद जितने भी सर्वेंट्स होते हैं उनको यहाँ से निकाल दिया जाता है कुछ ना कुछ पैसे देकर। लेकिन जो पुराने सर्वेंट्स होते हैं जो काफ़ी अरसे से यहाँ पे काम कर रहे होते हैं, जैसे कि हसन हो गया, रफ़ीक हो गया और कुछ दो तीन ड्राइवर्स थे, उनको वो इस्लामाबाद शिफ्ट कर देते हैं और ये जो घर होता है के के हारूनी साहब का उसको सेल कर देते हैं। इसके बाद हम देखते हैं एंड पे कि दो साल के अंदर अंदर saleema ड्रग एडिक्शन में इन्वॉल्व हो जाती है और उसकी डेथ हो जाती है। और जो रफ़ीक है वो saleema का जब तक उसको एड्रेस पता था वो पैसे भेजता रहता था अल्लाह बख्श के लिए और saleema के लिए। जब एड्रेस ख़त्म हो गया तो रफ़ीक के पैसे भी आना बंद हो गए। अब जो अल्लाह बख्श था उनका बेटा, उसका फ्यूचर क्या था कि वो जो लाहौर की गलियाँ थी वहाँ पे भिखारी बन चुका था। और यहीं पे हमारी जो स्टोरी है वो ख़त्म हो जाती है।
अब ये कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस और कोटेशंस हैं जो मैंने ओरिजिनल टेक्स्ट से लिया है, बहुत ही सीक्वेंस के साथ स्टेप बाय स्टेप मैंने इनको एक्सप्लेन किया है अपनी दूसरी वीडियो में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो आपको आई बटन पे भी मिल जाएगी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। देखिए, अगर आप अगर आपके पास टाइम कम है और आपने सिर्फ पासिंग मार्क्स लेने हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए काफ़ी है सिर्फ ये समझने के लिए कि इस स्टोरी में है क्या। लेकिन अगर आप इसको डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो फिर आपको मैं सजेस्ट करूँगी कि आप वो वीडियो देखें, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ कोटेशंस और लाइंस आपको नज़र आएंगी। इसमें से कुछ कोटेशंस और लाइंस ऐसी हैं जो आपको समझ में नहीं आएंगी कि ये डायलॉग्स किसके हैं, इस इन सीन्स में क्या हो रहा है, इससे पहले क्या हुआ था, इसके बाद में क्या हुआ और क्यों हुआ। तो ये सब कुछ मैंने अपनी दूसरी वीडियो में बताया है। तो अगर आपके पास टाइम हो तो आप उस डिटेल वीडियो को देख सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है जैसे आपको ठीक लगे। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।